Dosto Aaj के इस वीडियो में एक कमाल की स्ट्रेटेजी मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं, जिसे अगर आप अपनी वेबसाइट पे अप्लाई करोगे तो आपकी जो अर्निंग है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और हाँ, चैनल पे नए तो चैनल को Subscribe करना भूलना मत और साथ ही साथ जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। देखो, आपने काफ़ी सारे ब्लॉगर के मुंह से सुना होगा कि भाई आज के समय में माइक्रो निच कीवर्ड्स के ऊपर काम करना चाहिए, जिससे आपको ज़्यादा जल्दी रिजल्ट देखने को मिलता है। और ये बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सच है। इसके ऊपर मैंने भी काफ़ी सारे वीडियो शेयर आप सभी के साथ शेयर किया है, क्योंकि देखो यार कॉम्पिटिशन काफ़ी ज़्यादा टाइट हो चुका है और अगर आप ऑर्डिनरी तरीके से डोमेन बुक करके कोई भी उस पर काम करना स्टार्ट करोगे मल्टीपल कैटेगरी वगैरह में, तो भाई गूगल से ट्रैफिक लाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल सा हो चुका है, ठीक है। ऐसे में अगर आप माइक्रो निच कीवर्ड्स के ऊपर एक पर्टिकुलर EMD डोमेन पे काम करोगे तो उस केस में आप गूगल से अच्छा खासा ट्रैफिक जल्द से जल्द ला पाओगे और एडसेंस से भी अच्छी खासी अर्निंग आप जल्द से जल्द कर पाओगे। लेकिन प्रॉब्लम ये है ना कि पर्टिकुलर माइक्रो निच कीवर्ड्स के लिए हमें अलग अलग डोमेन बाय करना पड़ता है यार, ठीक है। लेकिन देखो, हर एक डोमेन का हमें फ्यूचर तो मालूम नहीं है, चाहे आप बिगनर ब्लॉगर हो चाहे आप प्रो ब्लॉगर हो भाई, उसके बावजूद भी कोई भी अपने डोमेन का फ्यूचर तो जानता नहीं है ना। आप तो जस्ट उस पर्टिकुलर डोमेन पे काम कर सकते हो, आपने काम किया उसके बाद एडसेंस के लिए आप भेजोगे, क्या पता उस पर एडसेंस का अप्रूवल ना मिल पाए आपको, या फिर अगर मिल भी गया एडसेंस का अप्रूवल कल को गूगल से ट्रैफिक आपकी वेबसाइट्स पे ना आए, तो ऐसा भी तो हो सकता है यार, ठीक है। तो जस्ट हम रिसर्च कर सकते हैं, डोमेन बुक कर सकते हैं और उस पर काम कर सकते हैं, हिट एंड ट्राई कर सकते हैं। बाकी एक्स्ट्रा तो हम फ्यूचर आगे का देख नहीं सकते ना। तो ऐसे में क्या है ना यार, देखो अगर हमारा एक डोमेन वेस्ट हो गया, फिर हम अगला माइक्रो निच कीवर्ड डोमेन ढूंढते उसे बुक कर लेते, तो ऐसे में जो हमारे लॉसेस है गाइस वो बढ़ते चले जाते हैं, ठीक है। तो आप ऐसा क्यों नहीं करते यार, जो माइक्रो निच कीवर्ड आपने फाइंड आउट किया उसका आप एक सब डोमेन बना करके काम करो और वो भी चीज़ बिल्कुल EMD डोमेन की ही तरह काम करेगा। अभी मैं विथ एग्जांपल प्रूफ के साथ सारी चीज़ें बताऊंगा। और देखो उसका फ़ायदा क्या है ना कि आपको दोबारा एडसेंस का अप्रूवल नहीं लेना पड़ेगा। सब डोमेन में क्या है कि दोबारा एडसेंस का अप्रूवल नहीं लेना पड़ेगा। एक फ्यूचर तो आपका यहाँ पे कंफर्म हो गया कि भाई हमें इस पे एडसेंस का अप्रूवल नहीं लेना पड़ेगा। सब डोमेन पे क्या है कि बस आपके मेन डोमेन पे एडसेंस का अप्रूवल होना चाहिए और जितना मर्जी आप सब डोमेन क्रिएट कर लो भाई, उसके ऊपर आपको अनलिमिटेड एडसेंस का अप्रूवल इंस्टेंट मिल जाएगा। बस आपको ऐड कोड वहाँ पे इंप्लीमेंट कर देना है और कोई अलग से आपको एडसेंस अप्रूवल वगैरह के लिए भेजने की ज़रूरत नहीं है अपने सब डोमेन वेबसाइट्स को, ठीक है। तो इसका ये एक फ़ायदा है। प्लस बिल्कुल जैसे EMD डोमेन रैंक करता है ना, सेम एज वैसे ही सब डोमेन भी भाई गूगल में आपका रैंक करेगा। सारी चीज़ें अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ भाई, आप वीडियो को देखो, ठीक है। और किस तरह से आपको सब डोमेन क्रिएट करना है, कैसे आपको काम करना है, चलिए अब देख लेते हैं, ठीक है। तो सब डोमेन से पहले हम थोड़ा सा यहाँ पे कीवर्ड के ऊपर नज़र डालते हैं, क्योंकि देखो किसी भी पर्टिकुलर माइक्रोनिच के ऊपर काम करने से पहले हमें कीवर्ड रिसर्च करना पड़ेगा। तो इसके लिए यहाँ पे मैं एक टूल आपको रिकमेंड करूंगा, फ्री टूल है एचआरएफ की तरह से ये कीवर्ड जनरेटर, आप इसका यूज़ कर सकते हो।
Micro niche keyword find out करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जस्ट मैं आपको स्टेप बता रहा हूँ कि इस स्टेप से आप मतलब कि माइक्रो निच कीवर्ड निकाल सकते हो हर एक नीचे से रिलेटेड। तो यहाँ पे मान लीजिए जैसे अगर आप टेक नीच पे काम करना चाहते हो, मतलब कि आप एपीके वगैरह टाइप रिलेटेड मतलब कि micro niche keyword find out करना चाहते हो, उसके लिए गाइस सिंपली यहाँ पे कीवर्ड डालिए एपीके। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया एपीके। उसके बाद अपना कंट्री सेलेक्ट करके जिस भी कंट्री को आप टारगेट करना चाहते हैं, तो मैंने यहाँ पे इंडिया को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद फाइंड कीवर्ड पे कर दीजिए क्लिक। तो जैसे ही आप फाइंड कीवर्ड्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो यार काफ़ी सारे कीवर्ड्स आपके सामने आ जाएंगे और ये एच रेफ खुद प्रोवाइड करता है भाई, ठीक है। आप चाहो तो सेमरश का भी टूल यूज़ कर सकते हो, अगर आपको मिल जाता है ग्रुप एसईओ टूल तो वहाँ से आप सेमरश का भी एक्सेस ले सकते हो। लेकिन एच रेफ भाई जब ये फ्री में दे रहा है तो काफ़ी अच्छा टूल है यार, ठीक है। तो इसका आप यूज़ करो, बिल्कुल एक्यूरेट रिजल्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखो यार काफ़ी सारे कीवर्ड्स हमारे सामने आ चुके हैं, जहाँ पे आपको केडी डिफिकल्टी वगैरह भी, वॉल्यूम वगैरह भी नजर आ रहा है। तो यहाँ पे एक कीवर्ड है जिसका जो डिफिकल्टी वो मीडियम है, जैसे कि आप देख सकते हो कैपकट एपीके डाउनलोड, और इस पे सर्चेस भी भाई हंड्रेड के के आसपास है। और भी कीवर्ड्स हम देख लेते हैं। एक कीवर्ड यहाँ पे देखो यार जिसका जो डिफिकल्टी है भाई वो ईजी है और यहाँ पे सर्चेस भी हंड्रेड कीवर्ड है। तो आप मतलब कि इस पर्टिकुलर कीवर्ड को टारगेट कर सकते हो as a micro niche keyword, ठीक है, अपने सब डोमेन के ऊपर। तो अब हम क्या करेंगे, इस कीवर्ड के ऊपर सब डोमेन क्रिएट करेंगे। तो सब डोमेन क्रिएट करने के लिए देखो यार आपके पास एक अच्छा सा होस्टिंग होना चाहिए। मैटर नहीं करता जिस भी कंपनी का आपके पास होस्टिंग हो, सभी का प्रोसेस बिल्कुल एग्जैक्ट सेम होगा, सिमिलर टाइप ही होगा, थोड़ा बहुत सेटिंग ऊपर नीचे हो सकती है, तो उस चीज़ का आप ध्यान देना। लेकिन हम यहाँ पे यूज़ करने वाले होस्टिंगर, हालांकि मैं देखो अपने यूजर्स को भी होस्टिंगर ही रिकमेंड करूंगा। अगर आप फर्स्ट टाइम अगर आप होस्टिंग बाय करने वाले हो तो भाई होस्टिंगर से आप होस्टिंग लो यार। यहाँ पे 75% ऑफ में आपको काफ़ी कुछ मिल जाता है, ठीक है। अनलिमिटेड एसएसएल का सपोर्ट आपको काफ़ी सारे सब डोमेन्स पे मिल जाएगा, ठीक है। जितना भी आप सब डोमेन क्रिएट करोगे ना सभी पे आपको भाई अनलिमिटेड एसएसएल का सपोर्ट मिल जाएगा और एक यहाँ पे फ्री मेन डोमेन आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। बाकी इसके प्लान्स कुछ इस तरह से यहाँ पे नजर आते हैं, प्रीमियम, बिजनेस और क्लाउड स्टार्टअप। तो आपने प्रीमियम से स्टार्ट करना है। तो इसका जो बेस्ट डिस्काउंट लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया और टेन परसेंट के Coupon Code के साथ आपको नीचे मिल जाएगा, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन आप चेकआउट कर लेना, अगर आपने अभी तक बाय नहीं किया तो आप बाय करो। बाकी अगर आपके पास किसी और अदर प्लेटफॉर्म का होस्टिंग है तो कोई पंगा नहीं है, ठीक है, आप उसमें भी सब डोमेन क्रिएट कर सकते हो सेम प्रोसेस को यूज़ करके। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से सब डोमेन आपको बनाना है। तो सिंपली आपको आ जाना है अपने बैकएंड में। जैसे मैं अपने होस्टिंगर के बैकएंड में आ चुका हूँ और यहाँ पे देखो अभी हमने बिजनेस वेब होस्टिंग प्लान को यूज़ कर रखा है, लेकिन आप अगर स्टार्ट कर रहे हो तो आप प्रीमियम से शुरू करना, ठीक है। अचानक से आ, मतलब कि बड़ी चीज़ों को आपने अभी फिलहाल नहीं देखना है, ठीक है। तो अब हम सब डोमेन क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना है, देखो लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे एक डोमेन का कॉलम देखने को मिलेगा ब्लॉग, तो इस पे सिंपली आप क्लिक कर दो और यहाँ पे देखो सब डोमेन का आपको सेटिंग मिल जाएगा, ठीक है। तो सिंपली आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सब डोमेन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको सब डोमेन क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब सब डोमेन क्या होता है गाइस, ये आपको समझाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस दिया है, ठीक है। आपका मेन डोमेन के आगे जो डोमेन होता है गाइस वो सब डोमेन कहलाता है, ठीक है। तो ये आपका मेन डोमेन है, जैसे कि आप देख सकते हो share price list dot in. तो इसके आगे जो अभी हम क्रिएट करेंगे वो हमारा सब डोमेन बन जाएगा, ठीक है। तो जो अभी हमने कीवर्ड निकाला था भाई उसे हम सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। तो हमने अपना कीवर्ड यहाँ पे डाल दिया। अब हम यहाँ पे सिंपली क्रिएट पे क्लिक कर देते हैं। एक सेकेंड, यहाँ पे हमने गैप डाला था तो गैप यहाँ पे नहीं होना चाहिए, ठीक है, वर्ड्स के बीच में, तो इसे हम गैप को यहाँ पे रिमूव कर देते हैं। अब हम यहाँ पे सिंपली कर देते हैं क्रिएट। तो देखो गाइस हमारा जो सब डोमेन है वो सक्सेसफुली यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है। बस आपको सेम एज जैसे आप मेन डोमेन पे वर्डप्रेस वगैरह इंस्टॉल करते हो, वेबसाइट वगैरह क्रिएट करते हो, सेम एज अब आपको वही सारी चीज़ें इस पे दोहराना है। बस आपका जो वेबसाइट है गाइस एक माइक्रो निच टाइप वेबसाइट आपका क्रिएट हो जाएगा। और आप यहाँ पे देख सकते हो आपका जो, जो माइक्रो निच कीवर्ड था वो आपको फर्स्ट में देखने को मिलेगा, Alight Motion mode APK। So guys जैसा कि आपने देखा आपका जो सब डोमेन है वो सक्सेसफुली यहाँ पे जनरेट हो चुका है। अब मैं आपको यार सब डोमेन का पावर दिखा देता हूँ भाई, कि काफ़ी लोगों को लगता है कि सब डोमेन भाई रैंक नहीं करता, इस पे काम करेंगे तो यूजलेस वगैरह है, ऐसा कुछ नहीं है भाई, ठीक है। काफ़ी लोग सब डोमेन को भाई इग्नोर कर देते हैं, लेकिन जबकि इसमें पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है और ये आपके काफ़ी पैसे EMD domain पे बचाने वाला है। तो अब मैं आपको थोड़ा सा एग्जाम्पल भी दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक काफ़ी पॉपुलर ब्लॉगर है भाई, उनका यूट्यूब चैनल भी है, ठीक है, I am Rohit, जो आस्क रोहित सर है, आप जानते होंगे यार, ठीक है। अगर आप Blogging वगैरह में इंटरेस्ट लेते हो ना तो आप इनके बारे में तो जानते होंगे। देखो यहाँ पे मैंने I am Rohit लिखा, नहीं तो एक काम करते हैं ना, मैं यहाँ पे आपको कीवर्ड ही सर्च करके दिखाता हूँ, ठीक है, ट्विटर ट्रेंड। तो देखो यहाँ पे मैंने यार कीवर्ड डाला है ट्विटर ट्रेंड, जिसपे भाई एक लाख से भी ऊपर का सर्च वॉल्यूम है। और यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे फ्रंट पेज पे, गूगल के फर्स्ट पेज पे भाई इन सर का जो सब डोमेन है वो रैंक कर रहा है। यहाँ पे देखो Twitter trend dot I am Rohit dot in, ये जो डोमेन है ये सब डोमेन के ऊपर ही बनाया गया है, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। देख लो यहाँ पे, ये देखो भाई ट्विटर ट्रेंड, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि सब डोमेन जो है कि आपके मेन डोमेन के फ्रंट में शो होता है, तो ये जो ट्विटर ट्रेंड नेम है ये सब डोमेन है और ये इनका मेन डोमेन है I am Rohit dot in, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। तो इन्होंने भाई अपनी वेबसाइट भाई सब डोमेन के ऊपर बनाया है और इसी तरह से काफ़ी सारे वेबसाइट्स इन्होंने सब डोमेन के ऊपर ही बनाया है। गूगल ट्रेंड हो गया, यूट्यूब ट्रेंड हो गया, कूपन हो गया, एज कैलकुलेटर हो गया, फैंसी फॉन्ट हो गया, इन सभी को आप चेक कर सकते हो भाई। हर एक जो है ना सब डोमेन के ऊपर ही क्रिएटेड है, उसके बावजूद भी भाई ये मिलियंस में ट्रैफिक ले रहे हैं अपनी वेबसाइट्स पे, कोई भी पंगा नहीं है।
तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि सब डोमेन भाई रैंक नहीं करता है, बस आपको काम अच्छे से करना है। जिस तरह से आप मेन डोमेन के ऊपर काम करते हो ना, उसी तरीके से भाई आपको सेम एज इसी सब डोमेन के ऊपर काम करना है। और एक बार आप काम करके तो देखो यार, आपको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा, ठीक है, और आपके लॉसेस भी कम हो जाएंगे, ठीक है। अगर आपका काम सब डोमेन में बन रहा है तो क्या ज़रूरत है भाई अलग से बार बार डोमेन बाय करने के लिए हर एक कीवर्ड्स के ऊपर। देखो इस तरीके से ना आप काफ़ी सारे माइक्रो निच कीवर्ड्स को भाई टारगेट कर सकते हो अपने सेम मेन डोमेन के ऊपर, और किसी भी तरह का आपको इन्वेस्टमेंट अलग से करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और जो भी पैसा कमाओगे वो आपके जेब में जाएगा डायरेक्टली। कोई भी डोमेन वगैरह पे आपको अलग से खर्चा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और अलग अलग डोमेन आपको मैनेजमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा खासा भाई ये ऑप्शन है, इसका आपको यूज़ करना चाहिए माइक्रो निच कैटेगरी में, ठीक है। तो गाइस काफ़ी लोग इग्नोर कर रहे हैं भाई, इग्नोर मत करो, काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है और काफ़ी जो डीप ब्लॉगर्स है भाई वो इन सब चीज़ों पे काम कर रहे हैं, आप देख सकते हो यार, ठीक है। रोहित सर भी काफ़ी अच्छे खासे कोडर है भाई, लेकिन फिर भी वो देखो सब डोमेन पे, ये भी तो चाहते हैं कि मेन डोमेन पे हम काम कर लेते हैं, लेकिन इनको मालूम है कि यार मैं जो मेन डोमेन बनाऊंगा उस पर अलग से एडसेंस के अप्रूवल के लिए भेजूंगा वगैरह, उससे अच्छा कि मैं सब डोमेन पे काम करूँ। तो ये इन्होंने अपने जितने भी टूल्स वगैरह सभी सब डोमेन के ऊपर ही बना रखा है, आप चाहो तो इनकी वेबसाइट्स को चेकआउट कर लेना। सो गाइस अगर आप इस तरीके से काम करते हो ना तो एक साथ आप काफ़ी सारे माइक्रो निच कीवर्ड्स को टारगेट कर पाओगे और आपकी अर्निंग भी काफ़ी हद तक इंक्रीज होते हुए चली जाएगी, ठीक है। आपका ज़्यादा दिमाग इधर से उधर नहीं घूमेगा कि कौन सा हम डोमेन बाय करें कौन सा नहीं करें फलाना डिम का। सिंपली भाई सब डोमेन के ऊपर कीवर्ड्स को टारगेट कर दो और उसके ऊपर वन पेज वेबसाइट्स को क्रिएट करके काम शुरू कर दो। और वेबसाइट किस तरह से बनानी है, किस तरह से उसका एसईओ वगैरह करना है, इसके ऊपर अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट कर देना, इसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो मैं आप सभी के लिए ले आऊँगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.